नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, दो बड़े महत्वपूर्ण ही अपडेट हैं इस वक्त मैं आपको देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आपको मैंने बताया था कि tuition fees को लेकर निजी स्कूल के एसोसिएशन ने High Court का रुख अख्तियार किया था। दरअसल यह मामला तब का है जब राज्य में कोरोना के लॉकडाउन में आपने देखा कि लगातार जो है अभिभावक संघ अपनी तरीके से कह रहा था कि स्कूलों की फीस जो है वो माफ़ होनी चाहिए और तमाम तरीके की मीटिंग्स लगातार उस वक्त हुई थी दोस्तों। और आप जानते हैं कि किस तरीके से उस विषम परिस्थिति में भी बहुत सारे स्कूल स्कूलों ने फीस को लेकर जो है तरह तरह के विवाद भी पैदा किए थे और अभिभावकों की तरफ से भी मांग उठी थी कि इस पर जो है सरकार कोई निर्णय ले। अंततोगत्वा शिक्षा मंत्री ने मीटिंग करके निजी स्कूल एसोसिएशन के साथ tuition fees को लेकर एक रजामंदी बनाई थी। हालाँकि बाद में अभिभावक संघ ने कहा था कि इसके अलावे भी स्कूल तरह तरह की फीस की डिमांड कर रहे हैं और इसको लेकर वो लोग कोर्ट जाएँगे। उस वक्त वो लोग कोर्ट गए या नहीं गए ये तो पता नहीं चल पाया, लेकिन चूँकि उस वक्त कहा गया कि ऑलरेडी इस तरह का केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट अगर कुछ अलग तरीके का फैसला लेगा तो इसके बारे में जो है तमाम तरीके की चीज़ें निकलकर सामने आएगी। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि 8 दिसंबर को अब इस मामले पर सुनवाई होगी। दरअसल High Court में क्या हुआ, High Court में जो है इस पे सुनवाई हुई। Jharkhand High Court के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में निजी स्कूलों को सिर्फ tuition fees लेने के सरकार के आदेश के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जो है High Court ने महाधिवक्ता से पूछा कि सरकार का इस पर क्या रुख है और सरकार जो है इसके बारे में कब अपनी स्थिति स्पष्ट करेगी। महाधिवक्ता राजीव रंजन की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए समय देने का आग्रह किया गया, जिसके बाद की High Court ने इस आग्रह को स्वीकार कर लिया। इस संबंध में Jharkhand on aided school association की ओर से याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकारों ने कुछ तरीके के रिस्ट्रिक्शंस जो है निजी स्कूलों पर लगाए हैं, जिसके कारण कि उनके सैलरी जो उनके जो कर्मचारी हैं उनको सैलरी देने में दिक्कत हो रही है, बस जो है वो सही तरीके से उसका मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा और बाकी चीज़ें, क्योंकि स्कूल तो ऑनलाइन जो है शिक्षा ऑलरेडी दे रहा था, लेकिन इस पर भी बड़ा संदेह पैदा हो रहा है क्योंकि आप जानते हैं कि Jharkhand में बहुत सारे प्रखंड ऐसे हैं जहां पर नेट कनेक्टिविटी अभी भी आज के समय में भी नहीं है। तो दोस्तों, इस मामले में बड़ा अपडेट मैं आपको दे दूं, अब इस मामले की पूरी सुनवाई जो है 8 दिसंबर को होने जा रही है, जो कि अपने मैं तमाम दर्शकों को ये अपडेट देता हूं। दूसरा जो अपडेट दे रहा हूं दोस्तों, जैक ने नौवीं और ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन की तारीख जो है वो बढ़ा दी है। जैक की तरफ से, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की तरफ से यह बड़ा फैसला। विलंब शुल्क के साथ जो है साथ जो है छात्र अब 27 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। वहीं नए विलंब शुल्क के रजिस्ट्रेशन कराने की तारीख 4 नवंबर से बढ़ाकर 23 नवंबर तक कर दी गई है बिना विलंब शुल्क।
तो 4 नवंबर से 23 नवंबर तक बिना विलंब शुल्क और खास करके 27 नवंबर तक विलंब शुल्क के साथ साथ जो है छात्र अब वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे और इसी के साथ 2021 में होने वाली परीक्षा के लिए भी आवेदन कर सकेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाज़त, लेकिन Alltime Public India पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। मिलते हैं कि फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand. बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।